नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में मैं आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि इस कैरेक्टर को हमने कैसे Walking कराया। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि कोई भी कैरेक्टर है उस पर हम BoneTool का कैसे अप्लाई करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास एक कैरेक्टर है, हम इस कैरेक्टर पे जो है BoneTool अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा आज की इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैंने इस जो कैरेक्टर है इसको मैंने लेयर बाय में क्रिएट किया था। अगर आपने पीछे का वीडियो नहीं देखे हैं तो आप पीछे जाकर देख लीजिए, हर एक स्टेप को मैंने क्रिएट करके दिखाया था कि कैसे हम इसको क्रिएट करते हैं। तो BoneTool अप्लाई करते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सभी को हम एक अलग-अलग में रख देते हैं और फिर हम इसके पॉइंटर को जोड़ना आसान होता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से साइड कर लेता हूँ सभी को। इस टाइप से हमने जो है सभी पार्ट को अलग-अलग कर लिया हूँ। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और न्यू लेयर क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सर्कल क्रिएट करता हूँ जहाँ से हम जो है BoneTool को अप्लाई करना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक पॉइंटर क्रिएट किया हूँ, इसको F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं और एक और मैं पॉइंटर लगाऊंगा यहाँ पर। इस टाइप से हमने इस पे पॉइंटर हमने क्रिएट किए हैं। और अब हम क्या करेंगे, सभी को हम जो है कनेक्ट करेंगे। अब हमने यहाँ पे पॉइंटर लगा दिया। अब हम क्या करते हैं, BoneTool को यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। हमारे पास यहाँ पे BoneTool है, यहाँ पे देख सकते हैं। अगर नहीं यहाँ पे यहाँ पे BoneTool अगर शो नहीं हो रहा तो इस डॉट पे क्लिक करें, यहाँ पे BoneTool है, हम इसको यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं। यहाँ पे ये हमारे पास आ गया है। उसके बाद हम BoneTool को सेलेक्ट किया और यहाँ पे जो है क्लिक करते हैं कुछ इस टाइप से। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पॉइंट हम जो है सर्कल बनाए थे, इसको मैं क्या करता हूँ, पहले तो इसको मैं इतना हो गया। उसके बाद हम यहाँ पे एक जो है पॉइंटर को हमने सेलेक्ट किया इस टाइप से। अब हम क्या करेंगे, इस पॉइंटर से मैं इसमें जो है इसके हेड में कनेक्ट कर दिए। और अब हम क्या करेंगे, इसमें हम जो है यहाँ से हम सभी पैर को कनेक्ट करेंगे और यहाँ से सभी को हाथ को कनेक्ट करेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से मैं इस टाइप से इसको कनेक्ट कर देता हूँ और यहाँ से मैं इस तरफ कनेक्ट कर देता हूँ।
इस टाइप से हमारा कनेक्ट हो गया। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी लेयर थे वो सभी जो है यहाँ से हट गया है और सिर्फ एक जो है ये हेड हमारा रह गया। इसका मतलब है कि हमने हेड को सेलेक्ट ही नहीं किए। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं इसको कट करता हूँ और इसके जो हेड के अंदर जाते हैं, एक न्यू लेयर क्रिएट करके लिप्स को मैं इसके अंदर रख देता हूँ और BoneTool को सिलेक्ट करके अब की बार मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। आप देख सकते हैं हमारा सारा जो है एक लेयर पे क्रिएट हो गया है। अब हम सभी लेयर को क्या करेंगे, प्रॉपर ढंग से सेट करेंगे। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसको मैं रखता हूँ यहाँ पर। अब क्या हो रहा है कि ये हाथ हमारा नीचे चला गया, तो हम इस तीनों को सेलेक्ट करते हैं। कंट्रोल शिफ्ट पर अप की करेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट अप कर देता हूँ, ऊपर आ गया। इसी टाइप से इसको भी कंट्रोल शिफ्ट अप कर देते हैं, ऊपर आ गया। और मैं इसको रखता हूँ यहाँ पर। इस टाइप से हमारा दोबारा सेट कर लिए। अब हम क्या करेंगे, ये दो सर्कल जो यहाँ पे दिख रहा है, हम इसको यहाँ से क्या करेंगे, क्लिक करते हैं और यहाँ से प्रॉपर्टी में जाते हैं। इसको सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो है अल्फ़ा कर देते हैं और इसको हम कर देते हैं ज़ीरो। इसको भी हम सेलेक्ट किए, यहाँ से हम अल्फ़ा किए और इसको मैं ज़ीरो कर दिया। तो यहाँ से हमारा पॉइंटर जो है वो हट चुका है, लेकिन पॉइंट यहाँ पे सिर्फ जो है BoneTool का बना हुआ रहेगा। अब इसमें क्या करते हैं, कुछ यहाँ पे सेटिंग करना है। तो सेटिंग कैसे करते हैं दिखाता हूँ आपको। अगर मैं इसको एनिमेट करता हूँ, अगर मैं इसको एनिमेट करता हूँ, आप देखिए ये हाथ जो है, अगर आप इस पॉइंटर को देखें तो कुछ अजीब सा हो रहा है। तो इस पॉइंटर को हमको क्या करना है, सही करना है। तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं, इस टाइप से बोन को सेलेक्ट कर लिए, ग्रीन कलर आ गया। और यहाँ से हम इसको कर देते हैं ज़ीरो, जो कि ये रोटेट ना हो। अगर आप भी आपको दिखाता हूँ, देखिए अब वो रोटेट नहीं हो रहा है। और एक पैर में भी इस टाइप से हो जाता है, आप देख सकते हैं इसका पैर जो है सही से नहीं हो रहा है। तो हम पैर को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से ज़ीरो कर देते हैं। इतना करने के बाद हमारा जो है ये जो है एनिमेशन होना शुरू हो जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से। अब हम क्या करेंगे, इसको लेयर को सही से अरेंज करते हैं। तो लेयर को कैसे अरेंज करते हैं, देखिए इस, इसको हमको हाथ को ऊपर करना है, शिफ्ट कंट्रोल करके अप करेंगे। इसी टाइप से इसको भी शिफ्ट अप करेंगे इसको हम नीचे करते हैं, इस टाइप से हो गया। मैं इसको अब सही से सेट कर देता हूँ यहाँ पर, इसको भी मैं यहाँ कर देता हूँ। तो इस टाइप से दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें हमारे BoneTool को अप्लाई कर दिया। अब आप इसको जिस टाइप से भी एनिमेशन करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। जैसे मैं आप एज ए एग्जांपल दिखाता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं सिंगल लेयर बना हुआ है, यहाँ पे कोई भी लेयर नहीं दिया हुआ है। अब हम इसमें थोड़ा सा हम एनिमेशन आपको करके दिखाता हूँ। इसको मैं यहाँ से ऑफ करता हूँ और इसको मैं यहाँ तक एफ फाइव प्रेस करते हैं। जैसे मान ले कोई भी टॉक करना है या चलना है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से तीस फ्रेम पे पहले मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ इस टाइप से, और मैं इसको एफ सिक्स लगाता हूँ। यहाँ पे एक पंद्रह फ्रेम पे एफ सिक्स लगाता हूँ। इस बार मैं इधर करता हूँ। इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे आते हैं, एफ सिक्स लगाते हैं, एक एफ सिक्स यहाँ पर। अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो ये पैर हमारा पीछे होना चाहिए, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से तीनों को सेलेक्ट करते हैं, डाउन कर देते हैं, इसको भी हम डाउन कर देते हैं और इसको भी हम डाउन कर देते हैं। इस टाइप से हो गया। यहाँ पे जब आते हैं तो ये इस टाइप से हमारा पैर होना चाहिए और यहाँ पे जब आता है तो हमारा पैर कुछ इस टाइप से होना चाहिए। अब देखते हैं कंट्रोल इंटर प्रेस करके, आप देख सकते हैं इसमें जो है Walking का एनिमेशन बहुत ही इजी वे में लग गया है। तो दोस्तों इस टाइप से कोई भी कैरेक्टर जो आपके पास है उसमें हम BoneTool को अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.